नमस्कार बच्चों, आज के इस वीडियो में हम Phase Controlled Rectifier के नीड के बारे में बात करेंगे। बच्चों, ऐसे बहुत सारे इंटरव्यू मैंने फेस किए जहाँ पे स्टूडेंट से नॉर्मली यही क्वेश्चंस पूछा जाता है कि आप जो पढ़ते हैं उसका प्रैक्टिकल यूज क्या है। स्टूडेंट ज़्यादातर पढ़ के तो आते हैं पर उसका एग्जैक्ट प्रैक्टिकल एप्लीकेशन कहाँ है, किस पर्पस से इस डिवाइस को हम यूज बनाए हैं या फिर कहाँ हम इसको यूज कर रहे हैं, ये क्लियर नहीं होता। तो इसीलिए इस ये टॉपिक आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ हम समझेंगे कि ऐसी कौन सी जरूरत पड़ी जिसकी वजह से हमने Phase Controlled Rectifier या अदर रेक्टिफायर्स को यूज किया। तो इसलिए हमारा आज का टॉपिक है need of phase controlled rectifier. बच्चों, आप सब जानते हैं Rectifier एक ऐसा डिवाइस है जिसमें हम इनपुट एसी देंगे तो हम डिजायर्ड डीसी आउटपुट ले सकते हैं। मैंने एक वर्ड ऐड किया बच्चों, डिजायर्ड। डिजायर्ड का मतलब है कि मैं एम्पलीट्यूड में भी चेंज कर सकता हूँ, मैं चाहूँ तो उसकी वैल्यू में भी चेंज कर सकता हूँ, मीन्स मैं रेगुलेशन कर सकता हूँ। ये जो रेगुलेशन है वोल्टेज का, पावर का, करंट का, ये अगर मेरी डिजायर्ड है एज पर लोड तो ये सिर्फ संभव है हमारे पास अवेलेबल Phase Controlled Rectifier से। मैं बोल सकता हूँ उस वैसे डिवाइस से, वैसे स्विचिंग एलिमेंट से जिसके अंदर फुल्ली कंट्रोल्ड या सेमी कंट्रोल्ड कैरेक्टरिस्टिक्स हो। तो आइए बच्चों, इस need of phase control rectifier में सबसे पहले पॉइंट समझते हैं कि हमारे पास ऐसे बहुत सारे इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन है जहां पे मुझे सिर्फ एसी टू डीसी कन्वर्जन नहीं करना बल्कि एफिशिएंट वे में करना है। हमारे पास पुराने ट्रेडिशनल मेथोडोलॉजीज थे बच्चों जिसमें हम एसी को डीसी में कन्वर्ट कर पाते थे, पर वो इतने एफिशिएंट नहीं थे। यहाँ एफिशिएंट का मतलब है पावर लॉस उनमें ज्यादा होता था, प्लस उनकी स्विचिंग कैरेक्टरिस्टिक्स बहुत वीक थी, फ्रिक्वेंसी बहुत ज-, उनका पुअरर था, टाइम बहुत ज्यादा कंज्यूम करते थे कन्वर्जन में, प्लस लिमिटेड था उनका वैल्यू, जो पावर कन्वर्जन का जो क्वांटिटी था, जो रेट था, वो लिमिटेड था। तो ये सारे कंस्ट्रेंट्स थे जो कि कंस्ट्रेंट्स हम इस semiconductor phase controlled rectifier को यूज करके दूर करते हैं, और इसीलिए यहाँ पे Phase Controlled Rectifier का डिमांड नीड बढ़ा है। तो बच्चों, जो पहला एप्लीकेशन था वो था industrial application based, industrial need based, क्योंकि मुझे एफिशिएंट पावर कन्वर्जन करना है एसी टू डीसी। अब हम बात करेंगे वोल्टेज रेगुलेशन का। सर, वोल्टेज वैरी करना ही हमारी जिम्मेदारी नहीं होती है। जब एज ए इंजीनियर हम किसी डिवाइस को इन्वेंट करते हैं तो हमारे लिए चैलेंज ये होता है कि मैं सिर्फ वोल्टेज को वैरी नहीं करूं, बल्कि वोल्टेज वेरिएशन स्टेबल होना चाहिए। स्टेबल मीन्स फ्लक्चुएशंस नहीं है, स्पाइक्स नहीं आए उसके अंदर। अदरवाइज अगर उसके अंदर स्पाइक्स आएंगे, फ्लक्चुएशंस आएंगे, तो हमारे डिवाइस की जो ओवरऑल कैरेक्टरिस्टिक्स होगी वो चेंज हो जाएगी। जैसे आप मशीन को चला रहे हैं, अगर वो एक कांस्टेंट स्पीड से, यूनिफॉर्म स्पीड से चल रहा है, लेकिन अगर आपके आउटपुट में हार्मोनिक्स से स्पाइक्स हैं तो स्वाभाविक वो आपके डिवाइस को अफेक्ट करेंगे, कैरेक्टरिस्टिक्स अफेक्ट करेंगे और लाइफ भी अफेक्ट करेंगे। तो वोल्टेज रेगुलेशन वो भी कैसे स्टेबल फॉर्म में मुझे चाहिए, that is the second need, और इसीलिए हम Phase Controlled Rectifier की बात करते हैं। अगला है बच्चों, जब हम किसी स्पेशल मशीन के अंदर किसी स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स को कंट्रोल करते हैं, जस्ट एक एग्जांपल ऑफ मोटर, मैं मोटर के अगर स्पीड को कंट्रोल करना चाहता हूं by using power converters, power semiconductor switch, जैसे एसी को डीसी में कन्वर्ट करके मैं डीसी मोटर को कंट्रोल करना चाहता हूं बच्चों, तो जो भी मुझे डीसी में वैल्यू मिले वो वेरिएबल वोल्टेज अगर चाहिए तो उसके अंदर हार्मोनिक्स मिनिमम से मिनिमम हो, और सबसे इफेक्टिव आज के टाइम में प्रिसाइज कंट्रोल की जरूरत है। प्रिसाइज कंट्रोल की मतलब बहुत छोटे-छोटे लेवल पे हम वोल्टेज को चेंज कर सकते हैं, जिससे हम अपनी मशीन का स्मूथ स्पीड वेरिएशन कर सकते हैं। तो ये तीसरा नीड है हमारे पास और इसीलिए हम Phase Controlled Rectifier को यूज करते हैं। बच्चों, हार्मोनिक एक ऐसा अनवांटेड सिग्नल है जो हमारे मेन सिग्नल के अंदर जैसे ही बिल्ड होता है, डेवलप होता है, तो उसकी एक्चुअल कैरेक्टरिस्टिक्स को अफेक्ट करता है। इसीलिए Phase Controlled Rectifier का जरूरत हमें पड़ा, क्योंकि हम जो भी कन्वर्जन करेंगे एसी को डीसी में, उसमें हम हार्मोनिकल कैरेक्टरिस्टिक्स को मिनिमाइज कर सकें, मिटिगेट कर सकें और हमारे पास जो पावर की क्वालिटी हो वो अच्छी हो, यानी डिस्टॉर्शन मिनिमम से मिनिमम हो। ये हमारे Phase Controlled Rectifier की नीड की तरफ लेके जाता है और उसके कैरेक्टरिस्टिक्स को इनबिल्ड करता है। जब हम कंट्रोल सिस्टम के अंदर ऑटोमेटिक कंट्रोलिंग ऑपरेशंस करते हैं, जैसे आज के टाइम में आप अपने घर में वॉशिंग मशीन यूज कर रहे हैं, एयर कंडीशनर यूज कर रहे हैं, फ्रिज यूज कर रहे हैं, IoT based home automation technologies आप यूज कर रहे हैं बच्चों। आज के टाइम में आपका लाइट अपने आप ऑन हो जाता है, आपके, आपको सेंस करके, हीट को सेंस करके, ह्यूमन मोबिलिटी को सेंस करके ऑफ हो जाता है। ये सारे के सारे कैरेक्टरिस्टिक्स आज के टाइम में हम परफॉर्म कर रहे हैं बच्चों, और ये तभी संभव है जब हमारे पास बहुत प्रिसाइज और बहुत इफेक्टिव कंट्रोल करने वाला, ऑटोमेटिक कंट्रोल करने वाला कन्वर्टर अवेलेबल है, स्विचेस अवेलेबल हैं। तो ये सारे कुछ प्रैक्टिकल कंस्ट्रेंट्स हैं जिसकी वजह से Phase Controlled Rectifier को हम यूज करते हैं। सिमिलरली बच्चों, Phase Controlled Rectifier की नीड इसलिए हमें पड़ी क्योंकि हम, हमारे पास बहुत सारे वेरिएबल टाइप के लोड्स हैं, लाइक रेसिस्टिव लोड है, रिएक्टिव लोड है, इंडस्ट्रियल बहुत सारे मिक्स लोड है, रेसिस्टिव, इंडक्टिव।
इन सभी लोड्स का एप्लीकेशन के लिए हमें Phase Controlled Rectifier की जरूरत पड़ती है। जब हम किसी भी डिवाइस को बच्चों ऑपरेट करते हैं तो ऑपरेशन के टाइम में उसके अंदर हीट बिल्ड होता है। तो जब हमारे पास एक ऐसा डिवाइस होगा जो कि मिनिमम हीट प्रोडक्शन की गारंटी देगा, जिसके अंदर हीट प्रोडक्शन कम से कम होगी, एक ऐसा कन्वर्टर होगा जिसके अंदर लॉसेस मिनिमम से मिनिमम होंगे, तो स्वाभाविक है वो हमारे डिवाइस को इफेक्टिवली ऑपरेट कराएंगे। और ये भी एक रीज़न है कि आज हम Phase Controlled Rectifier को यूज़ कर रहे हैं। बच्चों, Phase Controlled Rectifier आज सिर्फ एसी टू डीसी कन्वर्टर का की तरफ लिमिटेड नहीं है, बल्कि वो हमें सेफ्टी भी दे रहा है। हमारे डिवाइस में जो भी प्रोटेक्शन सर्किटरी है उनको भी वो सेव कर रहा है, क्योंकि वो harmonic free, distortion free signal दे रहा है। जो जिन डिवाइसेस का लाइफ साइकिल पहले बहुत कम हुआ करता था, आज वही डिवाइसेस पहले के कंपैरेटिवली तीन से चार गुना ज़्यादा टाइम तक चल रहा है। और इसका पूरा कैरेक्टरिस्टिक्स जो है वो डेवलप हुआ है जब से हमने इस तरह के इफेक्टिव Phase Controlled Rectifier को यूज़ करना स्टार्ट किया। तो चाहे मेरे इनपुट पावर सप्लाई की सप्लाई में वेरिएशंस हो, लोड फ्लक्चुएशंस की वजह से कैरेक्टरिस्टिक्स में आउटपुट में वेरिएशंस हो, ये सभी के सभी चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए हमें ज़रूरत है एक ऐसे कन्वर्टर की जिसके अंदर हम वोल्टेज और पावर को रेगुलेट कर सके, हार्मोनिक्स को मिटिगेट कर सके, डिस्टॉर्शंस को ख़त्म कर सके, और इसी को बोलते हैं बच्चों Phase Controlled Rectifier, और इसीलिए हमें इसकी ज़रूरत है। That's all about this video. Thank you so much.